हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो गाइज, आज का वीडियो खास तौर पर न्यू यूट्यूबर्स के लिए है और मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं न्यू यूट्यूबर्स को कौन-कौन सी चीज़ों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, ऐसी कौन सी पांच मिस्टेक हैं जो उन्हें कभी नहीं करनी है और उनके ऊपर पूरा ध्यान देना है कि वो गलतियां कैसे भी गलती से भी गलती ना हो। तो गाइज, इनमें मैं आपको कुछ एग्जाम्पल के साथ भी कुछ चीज़ें बताऊंगा। वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा तो इसे अभी से लाइक कर दो। चैनल पर पहली बार आए हो तो भाई इसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक कर दो। तो दोस्तों, जो सबसे पहली मिस्टेक है वो मिस्टेक है कि भाई जब कोई नया यूट्यूबर बनता है तो उसको कैमरे का फियर होता है। मतलब वो जब कैमरे के सामने आता है, बोलना स्टार्ट करता है तो उसका कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाता है। मतलब वो इतने धीरे धीरे बोलता है, जैसे कि अभी जो मैं बात कर रहा हूँ तो इसको सुनकर आपको कैसा लग रहा है। अब मैं बताता हूँ जब कोई न्यू यूट्यूबर होता है तो भाई वो बोलता कैसे है। हेलो दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो में कुछ बताने वाला हूँ। मतलब आवाज़ ऐसी दबी हुई होती है। अब आप सोचिए, जब आपको किसी की ऐसी दबी हुई आवाज़ अच्छी नहीं लगती तो दूसरे को आपकी आवाज़ कैसे अच्छी लगेगी। भाई वीडियो में एनर्जी दिखनी चाहिए, एनर्जेटिक होना चाहिए, तभी तो ऑडियंस को पसंद आएगा। तो नंबर वन जो मिस्टेक है वो सबसे बड़ी मिस्टेक यही है कि जो भी न्यू यूट्यूबर होता है उसको कैमरे का इतना फियर होता है कि वो बिंदास खुलकर, दिल खोलकर बात नहीं कर पाता। बात करता है तो सोचने लगता है, आवाज़ का वॉल्यूम बहुत डाउन हो जाता है, मतलब उसकी आवाज़ तरीके से नहीं निकलती जैसे नेचुरल निकलती है। तो नंबर वन तो ये मिस्टेक है कि आपको कैमरे का फियर नहीं होना चाहिए। आप बिंदास बोलिए, जो भी बोलना है मतलब खुल के बोलिए, जैसे आप नॉर्मल बात करते हैं बिल्कुल ओरिजिनल बात करिए। अब नंबर दो जो मिस्टेक है वो ये है कि कैमरा है यहाँ, यहाँ देखने के बजाय देख रहे हैं यहाँ, या फ्रंट कैमरा ऑन कर, कर लेते हैं बहुत से लोग वीडियो में। तो क्या होता है कि उसकी स्क्रीन पर देखते हैं ऐसे करके कि कैमरे की स्क्रीन पर, और उससे बात करते हैं, तो उससे क्या है वो नेचुरल नहीं दिखता। आप जब वीडियो देखेंगे तो वो वीडियो में आपकी नज़रें नीचे मतलब स्क्रीन को देखती नज़र आएंगी, जबकि आप वीडियो बनाते समय कैमरे के लेंस में देखकर बात करें तो ऑडियंस को लगेगा कि उनसे बात कर रहे हैं। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। और हमेशा मतलब जब भी आप वीडियो बनाएं तो अपने फ़ोन के बैक कैमरे को यूज़ करें, ना कि फ्रंट कैमरे को। इसके दो बेनिफिट हैं। पहली चीज़ तो जब बैक कैमरा आप यूज़ करेंगे तो आपको स्क्रीन दिखाई ही नहीं देगी। जब स्क्रीन दिखेगी नहीं तो आप स्क्रीन पे देखेंगे कैसे, फिर तो आपके पास ऑप्शन ही नहीं है, आपको कैमरे के लेंस को ही देखना है। और दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जब आप बैक कैमरे को देखकर वीडियो बनाएंगे तो भाई साहब वीडियो की क्वालिटी बहुत अच्छी होने वाली है, क्योंकि फ्रंट कैमरे का आप कोई भी बढ़िया फ़ोन भी ले लें बारह चौदह हज़ार रुपये का, तो उसकी पंद्रह सोलह मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा होता है, जबकि बैक कैमरा पचास मेगापिक्सल के आसपास मिल जाता है। तो जो 50 मेगापिक्सल से वीडियो शूट होगा उसकी क्वालिटी अमेजिंग होगी, नो डाउट बहुत ही बढ़िया होने वाली है।
अब तीसरा जो सबसे खास गलती करते हैं न्यू यूट्यूबर, वो क्या करते हैं, मिक्स कंटेंट। कि आज भाई कहीं घूमने गए, चलो हम अन्नपूर्णा मंदिर में गए घूमने, या हम pitra parvat पे गए, या हम choral गए, patalpani गए, जहाँ भी गए वहाँ का वीडियो शूट किया, एडिट किया और पोस्ट कर दिया। फिर कुछ दिन बाद देखा कि यार इसमें YouTube टिप्स के बहुत अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं, इसके ऊपर मुझे कोई वीडियो बनाना चाहिए। तो पूरी नॉलेज इकट्ठी है या नहीं है, लेकिन उसके बाद भी उसके ऊपर वीडियो बना दिया। तीसरे दिन देखा किसी ने लैपटॉप को कैसे फॉर्मेट करते हैं, मोबाइल को में ये फीचर कैसे ऑन करते हैं, अनबॉक्सिंग कैसे करते हैं, उसके ऊपर बना दिया। तो क्या होता है स्टार्टिंग में जो भी कोई न्यू यूट्यूबर होता है वो कभी इस कंटेंट पर कभी उस कंटेंट पर वीडियोस बनाता है। तो ये गलती भी नहीं करनी है। हाँ, लेकिन एक चीज़ करके देख सकते हैं कि स्टार्टिंग में जब तक आपने 15-20 वीडियोस अपलोड किए हैं तो उसमें क्या है कि आपने मान लीजिए 20 वीडियो डाले, आपके नॉर्मली 20 व्यू, 30 व्यू, 40 व्यू आए मैक्सिमम वीडियो पर, लेकिन कोई एक वीडियो ऐसा है जिसमें आपके मान लीजिए 1 के व्यूज़ आ गए या 2 के व्यूज़ आ गए, तो आपको भाई साहब समझ जाना चाहिए कि जिसमें 2 के व्यू आए हैं या 1 के व्यू आए हैं, मतलब आपकी ऑडियंस उस कंटेंट को देखना पसंद कर रही है, तो उसी बारे में कंटेंट बनाइए, नए वीडियोस उसी थीम पर उसी से रिलेटेड बनाएं तो आप सक्सेस होंगे। तो स्टार्टिंग में मिक्स कंटेंट मतलब ये गलती भी है एक, लेकिन ये गलती सभी यूट्यूबर करते हैं, इसमें मतलब बहुत बड़ी मिस्टेक तो नहीं कहेंगे, लेकिन ये गलती हमें सिखाती है कि हमें एक्चुअल में काम कहाँ करना है, मतलब ये एक एक्सपेरिमेंट टाइप की गलती है। जो चौथी मिस्टेक करते हैं न्यू यूट्यूबर, वो ये करते हैं कि एक्चुअली जब कैमरे को कभी पहले फेस नहीं किया है, कभी इस टाइप से कभी वीडियोस बनाए नहीं है, तो उनके कॉन्फिडेंस में कमी होती है। मतलब बोलते बोलते अटक जाना या सोचने लगना या उनकी बॉडी लैंग्वेज मतलब घबराई घबराई से लगना। तो ये गलती जो होती है ये भी इम्प्रूव की जा सकती है। जैसे जैसे आप बार बार वीडियो बनाएंगे, एक वीडियो को एक बार शूट करो, जो कमी रह जाए देखो, डिलीट करो, दोबारा शूट करो, तीसरी बार शूट करो, चौथी बार शूट करो। बल्कि मैं तो कहता हूँ कि YouTube channel बनाने से पहले आप 15-20 वीडियो बना के रखें और उसमें मतलब परफेक्ट एक वीडियो को आज बनाएं, मज़ा नहीं आया 2 घंटे बाद दोबारा शूट करें, फिर बनाएं, 3-4 बार जब आप बनाएंगे तो जो भी आपसे गलतियां हो रही हैं वो गलतियां पूरी तरह ख़त्म हो जाएंगी और आप एक कॉन्फिडेंस के साथ वीडियो बनाएंगे। मतलब आपकी पहली वीडियो से ही व्यूज़ आने लगेंगे, मतलब अच्छी, अच्छे खासे व्यूज़ आएंगे, हो सकता है वीडियो वायरल भी हो जाए। तो ये गलती भी नहीं करनी है, पहले वीडियो बनाएं, बनाना सीखें, एडिटिंग सीखें अच्छे से, उसके बाद उसको पब्लिक करें। और दोस्तों जो पांचवी गलती है ना, वो सबसे बड़ी ब्लेंडर बिग मिस्टेक है।
वो क्या मिस्टेक है, जैसे ही कोई नया यूट्यूबर चैनल बनाता है वो क्या करता है, उसका भाई साहब अपने चैनल का लिंक अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में, अपने पड़ोसियों में, सब में भर भर के शेयर करता है कि भाई ये मैंने नया YouTube Channel बनाया है, मेरा वीडियो देखो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ये कर लो, वो कर लो। तो भाई इस तरह से दो ढाई सौ सब्सक्राइबर इकट्ठे करना कोई बड़ी बात नहीं है, लोग कर भी लेते हैं, लोग सब्सक्राइब भी कर लेते हैं और पहला दूसरा वीडियो भी लोग नो डाउट देख लेते हैं। कहते हैं भाई चलो अपना दोस्त है, अपना रिलेटिव है, अपना भाई है, अपना भतीजा है, इसने बनाया है तो चलो देख लेते हैं कैसा वीडियो बनाता है। लेकिन उसके बाद क्या होता है, जो उनके इंटरेस्ट के टॉपिक हैं उन्हें तो लोग देखते हैं, जो उनके इंटरेस्ट के नहीं हैं उन्हें लोग नहीं देखते हैं। तो ये शेयर करना ही नहीं है, इसका कोई फ़ायदा ही नहीं है। इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि वो वीडियो अगर आप उन्हें लिंक शेयर करेंगे तो वो एक बार क्लिक करेंगे, उसे देखेंगे, दो पाँच सेकंड देख के उससे हट जाएंगे। तो इससे आपके वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन ख़राब होता है, मतलब क्लिक हुआ लेकिन उसे वॉच नहीं किया, तो YouTube के एल्गोरिदम को क्या लगता है कि इस वीडियो में बिल्कुल भी दम नहीं है, वो आगे इंप्रेशन भेजना बंद कर देता है। तो इस टाइप का काम बिल्कुल ना करें, क्योंकि वीडियो जिसको जो चीज़ पसंद है वो उसी वीडियो को देखेगा। जिसको शाही पनीर बनाने में इंटरेस्ट है वो YouTube टिप्स का या लैपटॉप को फॉर्मेट कैसे करते हैं इसको कभी वॉच नहीं करेगा। तो गलत ऑडियंस के पास लिंक शेयर करने का कोई फ़ायदा नहीं है। सिर्फ लिंक शेयर करने का बेनिफिट है तो वो टीचर्स को है। जैसे कोई फिजिक्स का टीचर है, उसने अपनी क्लास के बच्चों को अपने चैनल का लिंक दे रखा है, वो फिजिक्स के ऊपर वीडियोस बनाता है, तो जब वो लिंक शेयर करके उनके बच्चे जितने भी उसकी क्लास के हैं वो सब उसे सब्सक्राइब करते हैं, तो वो टीचर जो पढ़ाता है उससे उन बच्चों को कुछ ना कुछ नॉलेज गेन होती है, तो वो उनके वीडियो को प्रॉपरली वॉच करते हैं। अदरवाइज़ वीडियो गलत जगह पर शेयर करने का कोई फ़ायदा नहीं है, उल्टा आपको और आपके चैनल को लॉस होने वाला है। तो ये पांच मिस्टेक्स मैंने बताई जो कि न्यू यूट्यूबर बहुत ज़्यादा करते हैं, ये आपको बिल्कुल नहीं करनी है। अगर आप इन पांच मिस्टेक से बच जाते हैं तो नो डाउट आपका चैनल चार पाँच महीने में ग्रो हो जाएगा, मोनेटाइज भी हो जाएगा। इन्फॉर्मेशन काम की लगी, अच्छी लगी हो तो भाई वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक कर देना। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।